ये भूखा नंगा भिकमंगा देश जिंदगी में कभी नहीं सुधर सकता। कहते हैं ना, कुत्ते की पूंछ जिस तरह से सीधी नहीं हो सकती, वैसे ये भूखा नंगा भिकमंगा देश पाकिस्तान कभी नहीं सुधर सकता। चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, जिंदगी में कभी सुधर नहीं सकते तुम लोग, जिंदगी में कभी नहीं सुधर सकते। इस मतलब क्या बोले तुम्हारे लिए यार, तुम्हारे पर सर ढकने के लिए तरपाल तक नहीं था, वो हमारे भारत ने दी थी, वो दिन याद करो। आज आटे दाल के लिए भूखे मर रहे हो तुम लोग, थू है तुम्हारे ऊपर, शर्म आती है मुझे तुम जैसे पाकिस्तानी कुत्तों के ऊपर। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम। मेरे प्यारे सैनिक भाइयों, या यूं कहूं कि भारतवासियों, इस वीडियो को पूरा देखना, इस वीडियो को मैं फिर कह रहा हूं पूरा देखना। इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से क्रूर तरीके का व्यवहार अपनाया जाता है जब एक भारतीय कोई भी पाकिस्तान की जेल में बंद किया जाता है। भाई रूह कपा देगी जब आप ये कहानी सुन लोगे ना, पूरी रूह कपा देगी। आप लोग कहोगे कि हिंदुस्तान में मौत की सजा मिल जाए लेकिन पाकिस्तान की जेल में सजा ना मिले। वो बात आपको बताने जा रहा हूं। 25 महीने तक सोनू जो भारतीय था, भारतीय है, 25 महीने तक सजा काटी है भाई पाकिस्तान की जेल में। और जब मैंने वो उसकी पूरी बातें सुनी भाई, कलेजा कांप गया मेरा बिल्कुल। मतलब इस हद तक तड़पाया जाता है, और कब? जब वो कोई भारतीय हो। तो वीडियो में अंत तक बने रहना, पूरी बात आपको बताऊंगा। देखिए यहां पे साफ लिखा है, भारतीय ने बयां की पाकिस्तानी जेलों में होने वाली दरिंदगी की दास्तां। ये है सोनू जो भारतीय है, और भारतीयों के साथ पाकिस्तान की जेल में क्या व्यवहार, दरिंदगी की जाती है, वो आपको पूरी बात बताऊंगा। देखिए अब यहां पर पूरी कहानी मैं आपको बता, देखिए साथियों मेरे पीछे आपको दिखाई दे रहा होगा, पाकिस्तान से, पाकिस्तान जेल से रिहा भारतीय ने सुनाई आप बीती। मैंने 25 महीने तक सूरज नहीं देखा, कैदियों को इतना टॉर्चर करते हैं, 10 कैदी तो पागल हो गए। आगे देखिए यहां पर, पाकिस्तान जेल से रिहा भारतीय ने सुनाई आप बीती। मैंने 25 महीने तक सूरज नहीं देखा, कैदियों को इतना टॉर्चर करते हैं कि वहां पर 10 लोग तो पागल हो गए। और ये वो तस्वीर है जिसके अंदर सोनू कैद रहता था, और ये सोनू है। आगे देखिए, पाकिस्तान की जेल में करीब 8.5 साल की सजा काटने के बाद 25 दिसंबर को सोनू कुमार अपने घर लौटे, मतलब भारत के अंदर लौटे हैं।
जम्मू की सीमा पर अब्दुलिया नाम का एक गांव है। 15 अप्रैल 2015 को इस गांव से दो युवक रेत लाने के लिए घर से निकले। वे नदी से रेत भर रहे थे। इसी बीच अचानक पानी का बहाव तेज हो गया और दोनों नदी में बह गए। जान बचाने की जदोजहद में करते हुए वे तैरते रहे और जब नदी से बाहर निकले तो वो पाकिस्तान की सीमा पर पहुंच चुके थे। ऐसा फिल्मों के अंदर आपने सुना होगा, लेकिन यह हकीकत में घटा है भाई। और अभी 25 दिसंबर को, बहुत ज्यादा दिन नहीं हुए, 25 दिसंबर को वो लौट के आए अपने भारत के अंदर। आगे देखिए, दोनों युवक जैसे ही नदी से बाहर निकले तो उनके सामने एक पाकिस्तानी रेंजर खड़ा था। उसने दोनों को पकड़ लिया और फिर उन्हें सियालकोट की अंडरग्राउंड जेल में भेज दिया गया। बस यहीं से शुरू हुआ उनकी यातनाओं का सफर। इन्हीं में से एक थे सोनू कुमार। भाई बहुत दरिंदगी की है इस व्यक्ति के साथ, आप देखते रहना आगे। पाकिस्तान जेल पहुंचने के बाद क्या-क्या हुआ, जेल से कैसे बाहर आए, कोर्ट में क्या हुआ, जेल के अंदर कैदियों की क्या स्थिति है, इन्हीं सवालों के जवाब जानने के लिए सोनू कुमार से बातचीत की गई। जेल में तेरह दिन खड़ा रखा, मतलब समझ रहे हैं आप, तेरह दिन तक खड़े रखा भाई, बैठने नहीं दिया, लेटने नहीं दिया, सोने नहीं दिया, सिर्फ तेरह दिन तक खड़ा रखा। अब सोचिए कैसे वो व्यक्ति सोनू कुमार खड़ा रहा होगा तेरह दिन तक। गिरता तो जंजीर से बांधकर फिर खड़ा कर देते थे। जब सोनू कुमार गिर जाते थे, खड़े खड़े आदमी थकेगा, टूट जाएगा पूरी तरह से, मैं समझ सकता हूं उस चीज को। और जब वो गिरता था तो उसको जंजीर बांध के फिर खड़ा करते थे। वो जालिम हैं। दसवीं तक पढ़े सोनू कुमार ने बताया कि जेल में तेरह दिन तक मुझे खड़ा रखा गया, आंखों पर पट्टी बांधकर मुंह में कपड़ा ठूस दिया गया था। जब मैं जमीन पर गिर जाता तो मुझे जंजीर से बांधकर फिर खड़ा कर देते थे। इस दौरान किसी ने मुझसे मारपीट नहीं की। यह तो मारपीट से भी ज्यादा क्रूर अत्याचार है। सिर्फ इतना ही कहते थे कि तुम्हें खड़ा रहना होगा। लगातार तेरह दिनों तक चले इस सिलसिले के बाद मुझे दूसरे तरीकों से प्रताड़ित करना शुरू कर दिया गया। देखिए ये सोनू है, सोनू कुमार है। सोनू कुमार की सोनू किराए की कार चलाकर परिवार की आर्थिक मदद करते हैं। ये उनकी जो फोटो है ये अभी की उनकी फोटो है। मुझसे वो एक ही सवाल पूछते थे कि तुम्हें किस एजेंसी ने भेजा है, इंटेलिजेंस ने या रॉ ने? मैं कहता था हमें किसी ने नहीं भेजा, हम गलती से आ गए हैं। तो वो यही बात दोहराते, नहीं नहीं हमें जानकारी मिली है कि आपने यहां पहले भी बमबारी की है, यहां आपके साथ कुछ और भी लोग हैं। मैं फिर कहता आप लोग मेरा चेक करवा लीजिए, मेरे बारे में जान लीजिए, हम यहां कभी नहीं आए हैं और ना ही हमने कभी बम फोड़ा है। लेकिन वे फिर वही अपने सवाल को दोहराते।
जेल में बंद 27 में से 10 पागल हो गए थे, ऐसा सोनू ने बताया। आगे देखिए, सोनू कुमार आगे बताते हैं कि मैं 25 महीने तक सियालकोट की भूमिगत जेल में अकेला रहा। इसके बाद लाहौर की कोर्ट लखपत जेल भेज दिया गया। मैं रोज सुबह छह बजे उठ जाता था। हम लोग सारा दिन काम करते थे, खाना बनाने से लेकर मिट्टी खोदने तक का। कैदियों में कई बार तो कुछ अंधे भी थे। जेल में चार ब्लॉक होते, ऐसे होते थे जहाँ से किसी को निकलने की इजाज़त भी नहीं थी। और देखिए आगे, जब मैं जेल से बाहर निकला तो वहाँ 27 लोग कैद थे। उनमें से 10 कैदी यातनाओं के चलते पागल हो चुके थे। वे सभी अब भी जेल में ही हैं। अब वे अपने बारे में कुछ नहीं जानते क्योंकि वो पागल हो चुके हैं पूरी तरह से। उनको अपना नाम नहीं पता, अपने सदस्यों का नाम नहीं पता, अपने एड्रेस नहीं पता, वो सब कुछ भूल चुके हैं। इनमें से तो कई ऐसे थे जिन्हें कोर्ट नंबर चार से छह महीने की सजा सुनाई थी, जिनमें कोर्ट ने केवल मतलब वहाँ पर जो है जेल में जाने के बाद कोर्ट ने केवल उनको चार से छह महीने की सजा सुनाई थी, लेकिन इसके बावजूद उन्हें जेल में 20 साल हो चुके हैं। भाई पूरी वीडियो देखना, आगे की भी बात बताऊँगा, आपकी रूह कपा देगी। हिल तो आप अभी गए होंगे कि वाकई इतनी तरीके से यातनाएँ दी जाती हैं। ये वो जेल है जिसकी तस्वीर आप यहाँ पर देख रहे हैं, जिसके अंदर वो कैदी था। आगे देखिए, मेरे साथ जेल में मौजूद रशीद वाली मोहम्मद की आंख, दोनों आँखों की रोशनी चली गई है। विजयपुर के बशीर नवाजुद्दीन को भी बहुत कम दिखाई देता है, उसे बीच बीच में दौरे भी पड़ते हैं। वहीं दिल्ली के रहने वाले इम्तियाज़ मुख्तलिम नाम के एक कैदी को डायबिटीज़ है और उसका शुगर लेवल 500 है। उसके एक पैर की हालत इतनी बुरी है कि अब उसे काटना पड़ेगा। उसके बावजूद उसे कोई दवा नहीं दी जाती। इलाज के लिए जेल के अधिकारी कहते हैं कि उसके लिए पैसे लेकर आओ, अपने घर से पैसे लाओ, हमारे पास कुछ नहीं है, क्योंकि उन, वो भूखे नंगे भिकमंगा देश है पाकिस्तान, इसलिए उसके पास इलाज के भी पैसे नहीं है, जब भी आज आटे और दाल को भी रो रहा है। दवाएँ न होने के चलते एक बीमार कैदी मर गया था। मुझे कुछ कैदियों ने बताया कि कैदी के मरने पर उर्दू में झूठी रिपोर्ट बना दी जाती थी। रिपोर्ट में दूसरे कैदियों से हस्ताक्षर करवा लिए जाते थे कि साथी कैदी बीमार था, अल्लाह की मर्ज़ी थी तो चला गया। कुछ pakistan, कुछ कैदी पाकिस्तानियों से भी नफरत करते हैं, कुछ कैदी भारतीयों से नफरत करते हैं। पाकिस्तानी कैदियों के बारे में बात करते हुए सोनू कुमार ने कहा कि हम साथ ही में रहते थे, एक दूसरे की मदद भी करते थे। हालाँकि कुछ पाकिस्तानी कैदी भारत और हिंदुओं से बहुत नफरत करते थे। वे अक्सर पीएम मोदी के बारे में भला बुरा भी कहते थे। ये सोनू कुमार की तस्वीर है और ये तस्वीर सोनू कुमार जब अपने घर लौटे हैं, भारत लौटे हैं, तो ये उनके घर के बाहर की तस्वीर है।
कभी करंट देते थे तो कभी उल्टा लटकाते थे। क्या क्या बताऊं यार, कितनी बुरी तरीके से यातनाएं दी जाती हैं। दरिंद, दरिंदे हैं साले वो बिल्कुल पाकिस्तान के। जेल में कभी बिजली के झटके देते तो कभी उल्टा टांग कर पीटते थे। पूछताछ के लिए वे सभी तरह के क्रूर तरीकों का इस्तेमाल करते थे। मुझे इसी तरह 25 महीने तक रखा, फिर आर्मी कोर्ट में ले जाया गया, लेकिन वहां भी उनके साथ पहले ही जज बैठे होते हैं। जज कर्नल महत ने मुझसे कहा, तुमने गलती की है इसलिए सजा तो दी जाएगी। मैंने कहा, हमें वकील की मदद तो दिलवा दीजिए जो हमारे बारे में सच पता लगा सके। जवाब मिला, नहीं, तुमने जो किया है उसकी सजा 5 साल होगी। आगे देखिए, सजा पूरी होने के बाद भी 2 साल जेल में रखा। हालांकि मुझ इसके बाद मुझे एक वकील दिया गया, वह भी कोर्ट में सिर्फ यही कहता कि मेरे क्लाइंट के साथ सख्ती ना बरती जाए, कम से कम सजा दी जाए। इसके बाद मुझे 5 साल की सजा सुनाई गई। वहीं मेरे साथ पकड़े गए व्यक्ति को 5 साल पहले ही रिहा कर दिया गया था। 5 साल की सजा पूरी होने के बाद मुझे 2 साल और जेल में रखा गया। जब मैं रिहाई के बारे में पूछता तो कहते थे, हमें जानकारी मिल रही है कि आप इंटेलिजेंस के बंदे हैं, इसलिए अभी हम और जांच करेंगे। भाई मतलब सच में यार एक हद होती है। मतलब रिहाई के बाद 6 महीने के लिए जेल में फिर डाल दिया गया। वे अक्सर कहते थे कि तुम्हें जल्दी छोड़ देंगे। मुझसे अक्सर कहा जाता था कि कल छोड़ देंगे, परसों छोड़ देंगे। 11 अगस्त 2023 को 4 लोगों को रिहा करना था, जिनमें से 2 यूपी और 2 बिहार के थे। हमें भी जेल से बाहर जाने के लिए तैयार किया गया। जहे, जैसे ही हम जेल के गेट के बाहर निकले तो मुझे रोक लिया गया और कहा ऊपर से कॉल आ गई। हमारी खुफिया एजेंसी आईएसआई ने कहा है कि अभी इस बंदे को बाहर नहीं भेजना है। इसके बाद मुझे वापस जेल में डाल दिया गया। इस तरह मैं फिर 6 महीने जेल के अंदर वापस धकेल दिया गया। जेल से रिहाई के दिन के बारे में बात करते हुए सोनू कुमार ने बताया कि बीते सोमवार यानी कि 25 दिसंबर की शाम मुझसे यह कहा गया कि कल तुम्हारी रिहाई है। आखिरकार अगले दिन सुबह करीब 10 बजे मैं पाकिस्तान से बाघा सीमा पर पहुंचा। मेरा भाई, बहन और मेरी मां मुझे लेने आए थे। इस तरह मेरी यात्राओं का सफर पूरा हुआ। मैं वापस अपने परिवार के पास पहुंचा। तो देखा यार आपने कि वाकई कितनी गंदे तरीके से हमारे भारतीयों को पाकिस्तान की जेल में यातनाएं दी जाती हैं, प्रताड़ित किया जाता है और क्रूर तरीके का व्यवहार किया जाता है। यह भूखा नंगा भिकमंगा देश जिंदगी में कभी नहीं सुधर सकता। कहते हैं ना, कुत्ते की पूंछ जिस तरह से सीधी नहीं हो सकती, वैसे ये भूखा नंगा भिकमंगा देश पाकिस्तान कभी नहीं सुधर सकता। चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, जिंदगी में कभी सुधर नहीं सकते तुम लोग, जिंदगी में कभी नहीं सुधर सकते।
इस मतलब क्या बोलें तुम्हारे लिए यार, तुम्हारे पर सर ढकने के लिए तरपाल तक नहीं था, वो हमारे भारत ने दी थी। वो दिन याद करो। आज आटे दाल के लिए भूखे मर रहे हो तुम लोग। थू है तुम्हारे ऊपर, शर्म आती है मुझे तुम जैसे पाकिस्तानी कुत्तों के ऊपर। जय हिंद, जय भारत।